दोस्तों नमस्कार। दोस्तों यूपी टेट परीक्षा कैंसिल को लेकर आपको बता दूं कि आयोग के तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया गया और साथ में आपको बता दूं कि लगभग यूपी टेट परीक्षा कैंसिल होने के कगार पर है, क्योंकि गाइज आपको बता दें कि इसमें से लगभग बहुत ऐसा लोग है जो गिरफ्तार कर लिया गया है और बहुत ऐसा स्टूडेंट है जिसको 2017 का पूरे पूरे पेपर पता था कि यही आने वाला है। गाइज ग्यारह लोग गिरफ्तार किए गए, ग्यारह स्टूडेंट जो एक ही सोसाइटी से। गाइज आपको बता दूं कि यूपी टेट परीक्षा को लेकर अखिलेश यादव ने कहा है कि एक रैली को संबोधित करते हुए कि यूपी टेट परीक्षा पेपर लीक करवा दिया गया था। गाइज पीएनबी के हाथ में था पेपर करवाना, लेकिन किसकी गलती है और किस कारण से यूपी टेट परीक्षा को कैंसिल या पेपर लीक करवा दिया गया था। गाइज कैंसिल तो होगा ही, परीक्षा कंफर्म हो चुका है। और इसमें आपको बता दूं कि जितने भी स्टूडेंट आप लोग हो ट्विटर पर ट्वीट कीजिए अब, और गाइज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। और जितने भी स्टूडेंट आपको बता दूं कि टोटल अभी तक हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट में मामला चला गया है। तो गाइज यूपी टेट परीक्षा लगभग कैंसिल होने के कगार पर है और योगी सरकार के तरफ से ऑफिशियल अनाउंसमेंट किया गया है कि गाइज जो भी स्टूडेंट का EXAM नहीं देने दिया है, लगभग बहुत ऐसा स्टूडेंट है जो पेपर छोड़ दिया गया है और किसी कारणवश नहीं जाने दिया है, डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल या लेट के कारण, तो गाइज EXAM दे सकते हैं चुनाव के बाद। तो गाइज आपको बता दो यूपी टेट परीक्षा पेपर लीक के लेकर मामला फंसा हुआ है, लगता है पेपर लगभग लगभग postponed कर दिया जाएगा और इसका जो होगा चुनाव के बाद होगा। तो गाइज आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके लाल बटन दबाइए, सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए। जय हिंद, जय भारत।